नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel technical Ved Bhai में। तो जैसा कि आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं एमआई के फ़ोन में किसी भी नंबर को हम blacklist में कैसे डालते हैं और blacklist में किसी तरह से हमने डाल दिया, फिर हमें दोबारा से उसे blacklist से रिमूव करना है तो किस तरह से करते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको अपना ये डायलर पैड ओपन करना होगा और आपको कुछ इस तरह से शो होगा। मान लीजिए आपने कोई भी नंबर को blacklist में डालना है, जैसा कि ये नंबर है तो हमें ये कोई भी नंबर है आप यहाँ से टाइप करके भी कर सकते हैं और अगर से कोई नंबर से फ़ोन आ रखा है तो आप इस तरह से उस नंबर पे, मान लीजिए यहाँ पे ये नंबर है, उसके बाद हमें यहाँ पे नीचे यहाँ पे देख पा रहे होंगे ब्लॉक का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे हम ये ब्लॉक में कर देंगे तो ये blacklist में चला गया। तो दूसरा यहाँ पे unblock कर सकते हैं। ये तो नंबर मुझे पता है, बट मान लीजिए मैं बाय डिफ़ॉल्ट भूल गया कि किस नंबर को मैंने blacklist में डाला था और दोबारा से मुझे उस नंबर की ज़रूरत है कि उससे जो भी कॉल्स आते हैं वो मुझे रिसीव हो, तो उसके लिए हमें यहाँ पे अपना डायलर पैड ओपन करना है। ये डायलर पैड ओपन करेंगे, उसके बाद यहाँ पे ये देख पा रहे होंगे ये सेटिंग का ऑप्शन आता है, यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे कॉल की सेटिंग सारी ओपन हो जाएंगी। उसके बाद हमें यहाँ पे blacklist देख पा रहे होंगे, यहाँ पे blacklist का ऑप्शन है, यहाँ पे blacklist ऑन है, तो यानी blacklist ऑन है तो जो भी नंबर हमने blacklist में डाल रखा था वो सारे नंबर से कॉल्स नहीं आएंगी। तो जैसा देख पा रहे होंगे ये blacklist ऑन है, हम यहाँ से इसको ऑन और ऑफ कर सकते हैं। तो जैसा अभी ये ऑन है, अब यहाँ पे हम देख पा रहे हैं नीचे ब्लैक ब्लॉक्ड नंबर आ रहा है, यहाँ पे टेन क्वांटिटी है, यहाँ पे दस नंबर है जो कि मैंने blacklist कर रखा है। अगर से हमें ऐड करना है और भी blacklist नंबर में तो यहाँ पे हमें ऐड करके यहाँ phone number ऐड कर सकते हैं, या कोई भी कॉन्टैक्ट नंबर सेव है तो यहाँ कॉन्टैक्ट पे भी क्लिक करके हम नंबर को कर सकते हैं। बट मान लीजिए ये मुझे रिमूव करना है, कोई भी नंबर है तो हम इस पे जस्ट जिस पे भी क्लिक करना है, unblock करना है, उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे unblock का आ जाता है, यहाँ से हम करके उसको unblock कर सकते हैं। तो अगर से हमें सभी पे करना है तो हमें बारी बारी से सभी पे हम कर सकते हैं, या तो हमें बाय डिफॉल्ट एक साथ करना है तो सभी को यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ से हम unblock कर सकते हैं या फिर डिलीट भी कर सकते हैं। तो I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि अन्य लोगों को भी ऐसी जानकारी मिल सके। धन्यवाद।